नमस्कार, आदाब, मैं आपका दोस्त फार्मासिस्ट अशफाक स्वागत करता हूं अपने चैनल पर। आज हम जानेंगे एक बेहद ही महत्वपूर्ण और प्रचलित मेडिसिन cetrizine के बारे में। cetrizine के कौन-कौन से brand name हैं, इसको किन-किन कंडीशन में यूज़ किया जाता है और क्या-क्या साइड इफ़ेक्ट हो सकती हैं और कितनी डोज में लेनी चाहिए, जानेंगे पूरे डिटेल में, तो बने रहिए हमारे साथ। cetrizine सेकेंड जनरेशन की एंटीहिस्टामिन्स ग्रुप की मेडिसिन है जो allergy के दौरान यूज किया जाता है। इसके कई brand name हैं जिनमें okacet, Cetzine, Cetcip, C Z three, Alerid बहुत ही आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पर मिल जाती है। यह बहुत ही सस्ती दवाई है जो कि लगभग डेढ़ रुपया प्रति टैबलेट में मिल जाती है। अब जानते हैं यह काम कैसे करती है। How cetrizine work. Histamine जो कि एक ऑटोक्वाइड है, allergy और कीट मकोड़ों जैसे कि मधुमक्खी, हड्डे बर्रे, बिच्छू आदि के काटने पर हमारे बॉडी में निकलने लगती है, जिससे कि स्वेलिंग, itching और पेन होने लगता है। तब cetrizine tablet लेने पर हिस्टामिन का सिक्रीशन बंद हो जाता है, जिससे allergy, स्वेलिंग और itching नहीं होती है। अब बात करते हैं इसके यूज़ के बारे में। allergy राइनाइटिस यानी कि नाक से पानी निकलना, आँख से पानी निकलना, छींक आना, इस कंडीशन में भी हम cetrizine का इस्तेमाल करते हैं। और किसी छोटे कीड़े जैसे कि मधुमक्खी, हड्डे बर्रे आदि के काट लेने पर allergy होने के कारण खुजली हो रही हो तो इस कंडीशन में भी cetrizine का यूज किया जाता है। दूसरा, अस्थमा में सपोर्टिव ट्रीटमेंट के रूप में cetrizine का इस्तेमाल किया जाता है। साथ ही सीजनल allergy में भी यूज किया जाता है। और हाँ, यदि किसी मेडिसिन के लेने पर उससे साइड इफ़ेक्ट दिख रहे हो जैसे कि खुजली, शरीर में रैशेस आ जाना आदि होने पर भी इसका इस्तेमाल किया जाता है। अब जानते हैं साइड इफ़ेक्ट्स क्या-क्या हो सकते हैं cetrizine लेने के बाद। सामान्यतः cetrizine का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं दिखता है, पर रेयर केस में सीडेशन यानी कि नींद आ सकती है, डिजीनेस यानी कि चक्कर आ सकता है, मुंह सूखा सूखा लग सकता है, कॉन्स्टिपेशन यानी कि कब्जियत हो सकती है और यूरिन पास करने में परेशानी आ सकती है। दोस्तों, इस दवा को लेने के बाद कंसंट्रेट करने में दिक्कत हो सकती है, इसलिए इसको लेने के बाद ड्राइविंग नहीं करें और हाइट और हेवी मशीनरी से दूर रहें। अब बात करते हैं इसका डोज यानी कि इसको कैसे लेना है। एक एडल्ट व्यक्ति को cetrizine tablet का पाँच से दस एम जी दो टाइम खाने के बाद लिया जा लिया जाना चाहिए, जो कि चार से पाँच दिन तक लिया जा सकता है।
cetrizine tablet के कौन-कौन से कंट्रा इंडिकेशन हो सकते हैं? कंट्रा इंडिकेशन यानी कि कौन-कौन सा ऐसा कंडीशन है जिसमें cetrizine को लेने की सलाह बिल्कुल नहीं दी जाती है। सबसे पहला, प्रेग्नेंट लेडी को cetrizine का टैब, cetrizine tablet का इस्तेमाल डॉक्टर के सलाह या निगरानी में ही लेना चाहिए। साथ ही शराब का सेवन के दौरान और कुछ ऐसी दवाइयाँ हैं जैसे कि बार्बिट्यूरेट, क्लोनिडीन, बेंजोडाइजेपिन और एंटी डिप्रेसेंट लेने के दौरान cetrizine को नहीं लेना चाहिए। ये थी पूरी डिटेल cetrizine के बारे में। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।